JAI SHRI KRISHNA। कैसे हैं आप सब लोग? हम आप सभी लोगों के लिए ईश्वर से प्रार्थना करते हैं कि आप सभी लोग बहुत स्वस्थ रहें, मस्त रहें, खुश रहें और अपने जीवन में आगे बढ़ें। आप ढेर सारी ढेर सारी सफलता प्राप्त करें। डियर, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके channel spiritual love double one double one में। हम बताने वाले हैं आपको कि अगले सात दिनों में आपके पर्सन आपके लिए क्या फील करेंगे, उनकी क्या एनर्जी होगी और आप उनके लिए क्या महसूस करेंगे, आपकी क्या एनर्जी होगी। मतलब कि अगले सात दिनों में आप दोनों के बीच क्या होगा, ठीक है। ये चीज़ें हम इस रीडिंग में बताने वाले हैं। तो जो भी हैं आपके पर्सन जिनके लिए आप ये रीडिंग देखना चाहते हैं, उनके बारे में सोचकर एक लंबी सी गहरी सांस लेकर आप एक ऑप्शन चुन लीजिए, ठीक है। उसके बाद आप अपनी रीडिंग देखिए। हम्म, अब देखिए, कभी-कभी चीज़ें पूरी रेजोनेट होती हैं, कभी-कभी रीडिंग पूरी मैच करती है, कभी-कभी थोड़ी बहुत, कभी-कभी बिल्कुल भी नहीं। तो आप समझदार हैं ना, समझदारी आपको ज़रूर दिखानी है, क्योंकि ये पर्सनल रीडिंग तो नहीं है, जनरल रीडिंग है ना, इसमें बहुत सारे लोगों की एनर्जी है, तो समझदारी आपको दिखानी पड़ेगी, ठीक है। चलिए रीडिंग की शुरुआत करने से पहले आपके मन को शांत करने के लिए, आपके ऑरा को पॉजिटिव और स्ट्रॉन्ग करने के लिए हमारे साथ दो मिनट का ध्यान कर लीजिए, आपके लिए बहुत अच्छा होगा, ठीक है। और जो भी अफर्मेशंस हम बोलते हैं वो हम खुद के लिए नहीं, आप सबके लिए बोलते हैं। आपको ऐसा फील करना है, ठीक है। आंखें बंद करिए। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। हे ईश्वर, मैं आपका हृदय से बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार व्यक्त करती हूँ। मैं ब्रह्मांड की समस्त पॉजिटिव ऊर्जाओं का, सभी देवी देवताओं का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ, बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ, क्योंकि आप सभी के आशीर्वाद से मेरे सारे काम बनते चले जा रहे हैं। हाँ, मेरा मन बहुत प्रसन्न रहता है, मैं बहुत सकारात्मक रहता हूँ लोग मुझे बहुत प्यार करते हैं, बहुत सपोर्ट करते हैं, बहुत अप्रिशिएट करते हैं और मैं बहुत खुश हूँ, मैं बहुत खुश हूँ, बहुत स्वस्थ हूँ, बहुत मस्त हूँ और अपने जीवन में बहुत ही पॉजिटिविटी के साथ आगे बढ़ रहा हूँ। तो thank you so much universe, thank you so much, I love you, I love you so much. जय श्री कृष्णा। ऑप्शन नंबर वन, कैसे हैं आप? हम आशा करते हैं कि आप अच्छे होंगे, खुश होंगे, पॉजिटिव होंगे और अपने जीवन में आगे बढ़ रहे होंगे। डियर, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके channel spiritual love double one double one में। अगले सात दिनों में आपके और आपके पर्सन के बीच क्या होगा, क्या होने वाला है, जिन्हें सोचकर आप ये रीडिंग देख रहे हैं, उनकी क्या एनर्जी होगी, आपकी क्या एनर्जी होगी, एक दूसरे की क्या फीलिंग्स होंगी एक दूसरे के लिए, ठीक है, ये चीज़ें हम आपको इस रीडिंग में बताने वाले हैं। तो सबसे पहले हम स्ट्रॉन्ग साइन की बात कर लेते हैं। इधर मेष सिंह धनु राशि, एरीज, लियो, सैजिटेरियस बहुत स्ट्रॉन्ग है। कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसियस, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि भी बहुत स्ट्रॉन्ग है। टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न भी है, वृषभ, कन्या, मकर राशि, जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस भी है, मिथुन, तुला, कुंभ राशि, ठीक है। डियर, सबसे पहले हम थोड़ी सी बात आपकी करते हैं। माना कि आप में बहुत फेथ है, बहुत पेशेंस है, माना कि आप में बहुत साहस है, ठीक है, लेकिन कभी भी जल्दबाजी में आकर ऐसा कोई फैसला मत लेना कि आपको ज़िंदगी भर के लिए सिर्फ अफसोस करना रह जाए। हम्म? आप चाहते हैं ना कि आपके पर्सन के जीवन की जो भी समस्याएं हैं वो ख़त्म हो जाएं। आप तो सब जानते हैं कि उनकी ज़िंदगी में क्या चल रहा है। बहुत कुछ ऐसा होता है वो जो कह नहीं पाते, वो जो बता नहीं पाते, अंदर ही अंदर घुटते तो हैं पर कुछ जता नहीं पाते। आप सब जानते हैं। अगले सात दिनों में आपके जो पर्सन है ना, बहुत हेल्पलेस फील करेंगे, बहुत ज़्यादा, जैसे कि किसी के पास कोई उम्मीद ना हो।
जिसे हर पल इस बात का डर लगा हो कि वो आपको खो देगा, वो आपको खो देगा, वो आपको खो देगा, लेकिन उसके पास कोई ऐसा रास्ता भी नहीं है कि वो आपको समझा ले, आपको दूर जाने से रोक ले। वो इतना मजबूर है कि कुछ कर नहीं सक रहा अभी, जैसे कि हाथ बंधे हुए हैं। हम सबके जीवन में ऐसी परिस्थितियाँ, ऐसी स्थितियाँ, ऐसी सिचुएशंस होती हैं कि कभी-कभी ना हमें ऐसा लगता है कि हम कर तो बहुत कुछ सकते हैं, पर जैसे हाथ बंधे हुए हैं। कभी-कभी परिवार आड़े आता है तो कभी-कभी समाज आड़े आता है, तो कभी-कभी अभी हम उस स्तर पर स्टेबल नहीं होते, हमारी आर्थिक स्थिति इतनी अच्छी नहीं होती कि हम समाज, परिवार सबको ताक में रख के, लाइक सबको साइड में करके हम अपने जीवन में आगे बढ़ सकें। हम्म? ये सोलमेट कनेक्शन है, जितने लोग भी पाइल नंबर वन देख रहे हैं। और कुछ लोगों का यहाँ पर हम ऐसा देख रहे हैं कि शायद ऑनलाइन मिले हैं आप लोग। कुछ लोग ऐसे हैं जिनका ज़रिया है ऑनलाइन बातचीत करने का। इनकी तरफ से आपको स्ट्रॉन्ग कमिटमेंट नहीं मिल पा रहा है। जैसे कि हो सकता है कि शुरू में इन्होंने जो वादे किए हों, इन्होंने जो कहा हो कि हम एक साथ रहेंगे, हम शादी करेंगे और इस तरह की चीज़ें, तो अब वो चीज़ें उस लेवल पर आपको दिख नहीं रही हैं जो बातें इन्होंने की थी। तो आपको कभी-कभी ऐसा लगता है कि कहीं ऐसा तो नहीं कि इंसान मुझे घुमा रहा है, कहीं ऐसा तो नहीं कि आ, ये मुझे बेवकूफ़ बना रहा है, फैमिली फैमिली का खेल खेल रहा है कि फैमिली एक्सेप्ट नहीं करेगी, अभी मैं स्टेबल नहीं हूँ, कहीं ऐसा तो नहीं कि बहानेबाजी कर रहा है मुझसे। कभी-कभी क्योंकि आपका मन ना बहुत असंतुलित हो जाता है, कभी-कभी आपको ऐसा लगता है कि ये मुझे चीट कर रहा है, ये मुझे धोखा दे रहा है, शायद ये मेरे साथ कोई खेल खेल रहा है, ठीक है। तो उस वक्त आपका मन कहता है कि अब मुझे इससे कभी बात नहीं करनी है और मुझे भी अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ जाना है। आप भी मुंह फेर लेते हैं, आप भी इग्नोर करने लगते हैं इन्हें। गुस्सा जब आपको हद से ज़्यादा आ जाता है, ठीक है, लेकिन कहीं ना कहीं ये अपने जीवन में आगे बढ़ जाएं, आपकी आत्मा इस बात को जानती है। कभी-कभी दिमाग हावी हो जाता है आपके ऊपर, जो दिमाग कहता है कि छोड़ यार आगे बढ़, लेकिन आत्मा कहती है नहीं, वो वाकई मजबूर है, नहीं वो मुझसे प्यार करता है।
नहीं वो एक दिन वापस आएगा, नहीं वो एक दिन मेरे लिए एक्शन लेगा। बस सब समय समय का खेल होता है, होता है ना, समय समय की बात होती है। तो समय अभी आप लोगों के साथ नहीं है, और जब समय साथ ना देना तो सब कुछ ईश्वर पे छोड़ देना चाहिए, सही समय का इंतज़ार करना चाहिए। हम बहुत सारी नेचुरल चीज़ें होती हैं, जैसे पूरी प्रकृति समय के हिसाब से चलती है, सर्दी कब होगी, गर्मी कब होगी। जब प्रकृति के साथ छेड़छाड़ होती है तभी प्रकृति अपना रौद्र रूप दिखाती है या फिर प्रकृति में परिवर्तन होते हैं, है ना। जैसे कि एक बच्चा है, नवजात शिशु है, अभी महीने भर का हुआ है, समय के साथ ही वो खाना खाएगा ना, अभी समय नहीं, अभी समय है उसका दूध पीने का, है ना। फिर धीरे धीरे कुछ सॉफ्ट चीज़ें उसे खिलाएंगे आप, फिर समय के साथ वो खाना खाएगा, फिर धीरे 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 समय बढ़ेगा, समय के साथ उसकी क्रियाएं बदलती जाएंगी, परिवर्तित होती जाएंगी। हम समय का इंतज़ार करते हैं ना, ऐसा तो नहीं कि अभी समय नहीं पर हम ज़बरदस्ती उसके मुंह में खाना ठूस दें, रोटियां भर दें कि भाई खाना खा, दूध नहीं है, नहीं करते ना, समय का इंतज़ार करते हैं, तभी फिर हमें सही परिणाम मिलते हैं। ऐसे ही अभी समय साथ नहीं दे रहा है आप लोगों का, इवन इनका साथ नहीं दे रहा है। अगर समय इनका साथ देगा ना तो ये आपके लिए बहुत कुछ कर गुजरने की थिंकिंग रखते हैं, मन में बहुत सोचते हैं, आपके बारे में बहुत सोचते हैं। शायद आपको कभी-कभी ऐसा लगता हो कि इसे मेरा कोई ख्याल ही नहीं है, पर पता है क्या है, अभी इनको लग रहा है यार मुझे बहुत सोच समझ कर चलना है, क्योंकि छोटी सी छोटी बात भी मेरे लिए दुखदाई साबित हो सकती है, छोटी सी छोटी बात भी मेरे लिए बहुत बड़ी साबित हो सकती है, जो कि मेरे लिए गलत हो सकती है। मेरा कोई भी एक्शन, मुझे ऐसा कोई एक्शन नहीं लेना, कोई ऐसा कदम नहीं उठाना जो मेरे और मेरे रिश्ते के लिए हानिकारक हो। इंटरकास्ट इशू है कुछ लोगों का, रिलीजन इशू भी है, पर आप ऐसा कभी मत सोचना कि इसके दिल में प्यार नहीं मेरे लिए, बेशुमार मोहब्बत है, अनकंडीशनल लव। इनके नेम का इनिशियल एम हो सकता है, यू हो सकता है, पी हो सकता है, ए हो सकता है, आई हो सकता है, के हो सकता है, जी हो सकता है, एस हो सकता है, आर हो सकता है, टी हो सकता है, बी हो सकता है। ठीक है, इनके नेम का इनिशियल बता रहे हैं हम आपको।
तो ये प्यार बहुत करते हैं आपसे, बहुत प्यार करते हैं, लेकिन इनको ऐसा लग रहा है यार मेरे बहुत एफर्ट्स लगाने पर भी किस्मत मेरा साथ नहीं दे रही है। पता है, ये सोचते हैं कि आपकी छोटी सी छोटी खुशियों का ख्याल काश ये रख पाते। जैसे कि आपने कहा कि मुझे वो चीज़ बहुत पसंद है, आपने उसकी बात की, आपने सिर्फ नॉर्मली इनसे शेयर किया, लेकिन इनका मन होता है कि काश मेरे पास इतने पैसे होते कि मैं इसे वो चीज़ ला कर देता या फिर ला कर देती। पर वो काश है, अभी अभी ये इतने इंडिपेंडेंट हमें नहीं लग रहे हैं। और ये जानते हैं कि आपका हृदय, आपका दिल बहुत साफ है, शीशे की तरह, शीशे से भी ज़्यादा, कोई धूल नहीं है। बहुत जैसे कि बहुत प्योर सोल हैं आप। आप अपने मन में किसी भी तरीके की कोई दुर्भाव, लाइक किसी भी तरीके की कोई गलत बात नहीं रखते हैं। आपको गुस्सा आ जाता है, हम देख रहे हैं आपको काफ़ी गुस्सा आता है, तो गुस्से में आप इन्हें बहुत सुना लेते हैं, बहुत कुछ कह लेते हैं, लेकिन आपका ऐसा कोई इंटेंशन नहीं होता है। आप बस इतना चाहते हैं कि हम जल्द से जल्द एक हों, हम जल्द से जल्द साथ रहें। आप इन्हें छोड़ के जाने की धमकी भी देते हैं। हाँ, बहुत डरे डरे से रहते हैं ये। ये हार्ड वर्क तो बहुत कर रहे हैं, लेकिन पता नहीं क्यों अभी चीज़ें अच्छी नहीं हो रही हैं। मेंटली बहुत डिस्टर्ब है ये अपने परिवार को लेकर, मतलब कि सब स्वार्थ के साथी हैं, जिनकी कभी इन्होंने मदद की वो आज इनकी मदद करना तो दूर, इनसे बात नहीं कर रहे, इनको इग्नोर कर रहे हैं। तो ये इंसान अंदर से टूटा हुआ है। आप भी कभी-कभी इन्हें जेलेसी फील कराते हैं, जैसे कि हो सकता है आप किसी से बात करें नॉर्मली तो इन्हें बुरा लगता है। इन्हें पता है कभी-कभी ये भी लगता है कि कहीं ऐसा ना हो कि आप जो चाहते हैं ये वो चीज़ ना कर पाए और आप किसी और के साथ अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ जाएं। समझते ये भी हैं, अब जैसे कि आप अनमैरिड हैं, आप पे शादी का प्रेशर है, तो इनको ये लगता है कहीं मेरी नाकामी, कहीं मेरी असफलता मुझसे मेरा प्यार ना छीन ले। अगर आपके मन में ऐसी बात हो कि इनकी ज़िंदगी में आपसे ज़्यादा कोई और अहमियत रखता है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इतना समझ लीजिए, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आप इनके लिए बहुत अहमियत रखते हैं।
जब आप इन्हें पहली बार मिले थे ना, इनकी खुशी का ठिकाना नहीं था। जैसे किसी को अपार संपत्ति मिल जाती है अचानक से। आप इनका सब कुछ हैं, आप इनका सब कुछ हैं। बस आपको ये वो लाइफ, वो ज़िंदगी नहीं दे पा रहे हैं जो ये देना चाहते हैं, जो इनके मन में है। ये आपके साथ बहुत अच्छी मैरिड लाइफ जीना चाहते हैं, आपको बहुत जगह घुमाना फिराना चाहते हैं, या फिर अगर ये फीमेल हैं तो आपके साथ बहुत घूमना चाहते हैं। छोटी-छोटी सी, छोटे-छोटे से मोमेंट्स को एंजॉय करना चाहते हैं। ज़िंदगी का एक-एक पल आपके साथ जी लेना चाहते हैं। और समय अभी फेवर में नहीं है तो थोड़ा सा शांत है, बहुत बंधा हुआ सा, बहुत मजबूर सा फील कर रहे हैं ये। अगले सात दिनों में और भी ज़्यादा थोड़ा करने वाले हैं। हो सकता है कि थोड़ा लड़ाई झगड़ा भी आप दोनों के बीच, मनमुटाव हो सकता है और आप एक्शन लेने के बारे में सोच सकते हो कि ऐसे नहीं चलेगा, अगले सात दिनों में ये होगा आप लोगों के बीच। पता है इनकी क्या एनर्जी होगी? आंखें बंद करिए और ध्यान से सुनिए, Unki Feelings होंगी वो, ठीक है। जब कोई बात बिगड़ जाए, जब कोई मुश्किल पड़ जाए, तुम देना साथ मेरा ओ हमनवा। जब कोई बात बिगड़ जाए, जब कोई मुश्किल पड़ जाए, तुम देना साथ मेरा ओ हमनवा। न कोई था न कोई है ज़िंदगी में तुम्हारे सिवा, तुम देना साथ मेरा ओ हमनवा। हो जब चांदनी रात देता है हर कोई साथ, तुम मगर अंधेरों में ना छोड़ना मेरा हाथ।
हो जब चांदनी रात देता है हर कोई साथ, तुम मगर अंधेरों में ना छोड़ना मेरा हाथ। न कोई था न कोई है ज़िंदगी में तुम्हारे सिवा, तुम देना साथ मेरा ओ हमनवा, ओ हमनवा। हम्म? ये चाहते हैं कि तुम मगर अंधेरों में ना छोड़ना मेरा हाथ। वही बात ना हो जाए कि मेरे मजबूरी के दिन थे और तुमने मेरा साथ छोड़ दिया। क्योंकि जब ज़िंदगी में अच्छे दिन होते हैं तो सब साथ होते हैं। कहते हैं कि बिगड़ी जब बनती है सब घेर लिया करते हैं, बिगड़ी जब बनती है सब घेर लिया करते हैं, और बिगड़ी जब बिगड़ती है मुंह फेर लिया करते हैं। बन जाते हैं रिश्तेदार जब धन पास होता है, बन जाते हैं सब रिश्तेदार जब धन पास होता है, और टूट जाता है गरीबों में जो रिश्ता बहुत ज़्यादा खास होता है वो भी टूट जाता है, लोग नहीं पहचानते। अगर आपके दिन बुरे चल रहे हों, आप परेशान हों और आप नॉर्मल भी किसी को फ़ोन करें ना, तो वो फ़ोन नहीं उठाएगा, इग्नोर करे, कहीं पैसे ना मांग ले। समझ रहे हैं आप? सबने अपने जीवन में कभी-कभी तो आ, महसूस किया होगा इस चीज़ को, कभी-कभी वो दिन देखे होंगे आप लोगों ने भी कि जब आपकी ज़िंदगी में कुछ बुरे दिन चल रहे हो, आप थोड़ा परेशान हो, तो लोग ऐसे इग्नोर करते हैं जैसे कि आप उनकी प्रॉपर्टी अपने नाम करवा लेंगे। बात नहीं करते हैं, झूठ बुलवा देंगे कि हम बिज़ी हैं अभी या फिर बाद में बात करेंगे। हम्म? और ऐसे बड़ी बड़ी बातें, भाई कभी भी ज़रूरत पड़े याद करना, भाई ये जब पेट भरा होता है ना सब खाने के लिए पूछते हैं, और जब इंसान घर से भूखा निकलता है ना तो होटल भी नहीं मिलता जल्दी। कितनी बार <laughs> होता है ना ऐसा कि जिस दिन आप भूखे होंगे ना, कभी-कभी उस दिन आपको खाना नसीब ही नहीं होगा, कुछ भी नसीब नहीं होगा। और जिस दिन आप घर से खा के चलेंगे सब पूछेंगे, जगह जगह पूछोगी आपकी, खाना खाओगे, कुछ खाओगे, कुछ खाओगे, कुछ खा लो। ऐसी ज़िंदगी है।
तो इनको लगता है ऐसे मेरे बुरे दिन में मुझे जिसका साथ चाहिए, इन्हें और किसी से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, कोई रहे ना रहे, पर आपका साथ बहुत ज़रूरी है इनके लिए, क्योंकि आपसे बहुत प्यार करते हैं, बहुत प्यार करते हैं। पता नहीं इन्होंने कभी आपसे अपने दिल की बात उस तरह से कही कि नहीं कही जिस तरह से हम यहाँ पे फील कर रहे हैं, महसूस कर रहे हैं इनके दिल का हाल। आपका रहना, आपका जाना बहुत फ़र्क पड़ता है, औरों से इतना फ़र्क नहीं पड़ता, पर आप बहुत ज़रूरी हो इनकी ज़िंदगी के लिए, इनकी खुशी के लिए। दिल के बहुत सच्चे, बहुत अच्छे इंसान हैं ये, और ऐसा ही आपको भी सोचते हैं। बस इस, इनको लगता है कि कहीं कोई आपको बहका ना दे, कोई आपको भड़का ना दे। कहीं ना कहीं आपकी इंटेंशन भी, आपकी इंट्यूशन भी बोलती होगी कि आपसे प्यार तो करते हैं लेकिन मजबूर हैं, क्योंकि हम देख रहे हैं कि आपके अंदर ना आग और पानी दोनों हैं। हाँ जी, आप जो भी हैं, हमें लगता है शायद आप अपनी लाइफ में काफ़ी स्टेबल है, इंडिपेंडेंट हो सकते हैं। और अ, आपको कभी-कभी ऐसा लगता है कि इंसान एक्शन लेगा भी या फिर नहीं, कहीं ऐसा तो नहीं कि बहुत टाइम पास कर रहा हो ये, और आप इन्हें एक पल के लिए भी अपने दिल दिमाग से नहीं निकाल पाते, इनके बारे में सोचते रहते हैं, अपने मन में हज़ार बार सोचते हैं कि अब बात नहीं करनी है इनसे, बात ही नहीं करनी इससे, जब इसे कोई परवाह ही नहीं, जब इसे कोई फ़िक्र ही नहीं है तो क्यों बात करना। कभी-कभी आपको गुस्सा आ जाता है थोड़ा सा, लेकिन लेकिन मूव ऑन तो आप भी नहीं कर पाते, दूर तो आप भी नहीं जा पाते। आप इन पर बहुत गुस्सा कर लें, आप इन्हें बहुत सुना दें, लेकिन आपकी ज़िंदगी, आपकी खुशी ये ही है, आपको खुद भी ऐसा लगता है। तो डियर, ये पता है आपके लिए बहुत मेहनत करना चाहते हैं, आपके लिए स्पेशली, कि उसे खुश रखने के लिए फिर मुझे वो सब कुछ करना है जिससे वो खुश रहे। अपनी ज़िंदगी में बहुत हार्ड वर्क करना चाहते हैं, उस मुकाम तक पहुंचना चाहते हैं जहां पर ये आपका हाथ पकड़कर बहुत निश्चिंत होकर ज़िंदगी में आगे चल सके। इन्हें सोचना ना पड़े यार पैसे नहीं है, यार ये दिक्कत है, यार वो दिक्कत है, थोड़ा ऐसा थोड़ा वैसा, क्योंकि उनको पता है जब पैसे होते हैं ना तो अच्छे अच्छों के मुंह बंद हो जाते हैं, है ना, अच्छे अच्छों को मुंह बंद हो जाते हैं, कोई उंगली नहीं उठाता, सब चुप रहते हैं।
और जो गरीब लोग होते हैं ना, अगर उनकी ज़िंदगी में कुछ इधर उधर कुछ हो गया तो पूरा गांव, पूरा शहर, पूरा मोहल्ला मिलके पंचायत करता है। वो बात हवा की तरह फैलती है। मतलब ये वो ज़िल्लत नहीं चाहते, ना ही चाहते हैं कि आपका सम्मान घटे, ना खुद का सम्मान घटाना चाहते हैं। इस लेवल तक ये मुकाम हासिल करना चाहते हैं कि बहुत सम्मान की ज़िंदगी आपको दे सकें। मुंह छुपाकर घूमने वाली ज़िंदगी ये न चाहते हैं ना आपको देना चाहते हैं, ये समझ लीजिए। बस यही चाहते हैं कि जब कोई बात बिगड़ जाए, जब कोई मुश्किल पड़ जाए, कोई साथ मत दे, बस तुम साथ देना। और ध्यान रखो, न कोई था न कोई है ज़िंदगी में तुम्हारे सिवा, कसम से सिर्फ तुम हो। मेरी बात को समझो। हमारे बीच बहुत तरह की मिसअंडरस्टैंडिंग हो सकती है, हमारे बीच लोग आग लगाने की कोशिश कर सकते हैं, हमारे बीच कोई भी थर्ड पार्टी का काम कर सकता है, कोई भी इंसान हमें अलग करने के लिए, लेकिन तुम समझदारी दिखाना, तुम मेरा साथ देना, तुम दूसरों की बातों में आके मुझे छोड़ के मत जाना। तुम, सिर्फ तुम, और कोई नहीं। ये ऐसी अपेक्षा रखते हैं। और अगले सात दिनों में हमने बताया कि थोड़ी सी मनमुटाव, थोड़ी सी बहस हो सकती है आप लोगों के दरमियान इसी चीज़ को लेकर। लेकिन आपको हमने बताया कि कभी-कभी हमारा एक गलत फैसला ज़िंदगी भर के लिए हमें अंधेरे की तरफ ले जाता है। आज इनके दिन अच्छे नहीं, क्या हुआ, लेकिन एक दिन ये अपनी लाइफ में बहुत सक्सेसफुल इंसान बनेंगे, ध्यान रखना। बस कहते हैं ना कि अभी वक्त मेरे साथ नहीं है, जिस दिन वक्त मेरा, और वक्त सबका आता है, सबका समय आता है। हाँ, जो पेशेंस रखते हैं ना और कर्म करते हैं, उनका वक्त ज़रूर आता है। और ये बहुत कर्मनिष्ठ व्यक्ति हैं, बहुत ज़्यादा हार्ड वर्कर हैं ये। बस इनका दिल, इनका प्यार, इनकी जान, इनकी मोहब्बत सब आपके लिए है, किसी और के लिए कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो छोड़ के मत जाना इन्हें, नहीं जाएंगे ना। हम्म। तो अगले सात दिनों में ऐसी फीलिंग्स होंगी आप दोनों की। अच्छा, आपको ना इलेवन इलेवन भी दिख रहा होगा, रिपीटेड नंबर्स दिखते हैं, तो जब भी आप परेशान हो और कुछ सोच रहे हो, सडनली आपको रिपीटेड नंबर दिखे, तो आप तुरंत उसका मीनिंग गूगल करें, ये कहकर एंजल से कि एक नंबर, एक नंबर के बहुत मीनिंग्स हैं, ठीक है, बहुत सारे, सबके अलग-अलग। लेकिन अभी जो करेंटली मेरे थॉट्स थे और उसको देखते हुए आप जो मुझे संदेश देना चाहते हैं, जो मुझे मैसेज देना चाहते हैं, गूगल करने जा रही हूँ, गूगल करने जा रहा हूँ, मेरे सामने वही मैसेज आप रखना बस, ठीक है। पता है किसी भी एक नंबर का कोई एक ही मीनिंग नहीं होता है, कई मीनिंग्स होते हैं, कई। जैसे कि आ, हमें नहीं पता कि औरों की नज़रों में trip triple one, triple two, triple three का क्या मीनिंग है। हमारा बहुत अलग होता है और हमारा प्रतिपल बदलता भी है कि शायद अब इसका ये, शायद अब इसका ये न, मतलब है, बस सिंपल सी। ऐसे ही आप भी समझना कि आपको जो भी नंबर्स दिख रहे होंगे डेफिनेटली दिख रहे हैं आपको, अब ध्यान दो फिर ना दो। थ्री भी दिख रहा है आपको, ट्रिपल थ्री, टू और वन वन भी दिख रहा है आपको, नंबर एट भी दिख रहा होगा आपको बहुत ज़्यादा। ये तो डेट ऑफ बर्थ हो सकती है ये, ठीक है। तो उन नंबर्स पे फोकस करिए और गूगल करिए जब भी आप जिस थॉट में हो, ठीक है। और आपकी विश ज़रूर पूरी होगी, बस थोड़ा वक्त लग रहा है, हुँ? तो पेशेंस रखिए। जय श्री कृष्णा। अपना ख्याल रखिए, अपने अपनों का ख्याल रखिए। कौन क्या कहता है इस बारे में ना सोचें, क्योंकि देखिए लोगों का काम कहना ही होता है, वो पूरी ज़िंदगी कहेंगे। आपको ज़्यादा लोगों की नहीं, अपनी परवाह करनी है, अपनी खुशियों की परवाह करनी है। और अगर आप इस चैनल पर पहली बार हैं, आपका मन कहता हो, आपकी आत्मा कहती हो, तो आप इस चैनल को लाइक करके, शेयर करके, सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कर सकते हैं, ठीक है। जय श्री कृष्णा। ऑप्शन नंबर टू, कैसे हैं आप? हम आशा करते हैं कि आप खुश होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और बहुत ही पॉजिटिविटी के साथ अपने जीवन में आगे बढ़ रहे होंगे। डियर, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके channel spiritual love double one double one में। अगले सात दिनों में क्या होने वाला है आप दोनों के बीच, आप दोनों की क्या एनर्जी होगी, क्या फीलिंग्स होंगी उनकी, क्या एक्शन होगा उनका, और आपकी क्या फीलिंग्स होंगी, आपका क्या एक्शन होगा। हम्म? आप दोनों ही एक दूसरे के लिए क्या फील करोगे, आप दोनों ही एक दूसरे के लिए क्या महसूस करोगे। तो चलिए सबसे पहले स्ट्रॉन्ग साइन की बात करते हैं, ठीक है। देखिए जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन, तुला, कुंभ राशि इधर बहुत स्ट्रॉन्ग है, और टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न है, वृषभ, कन्या, मकर राशि, एरीस, लियो, सैजिटेरियस की एनर्जी थोड़ी सी कम है, कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस भी है, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि।
इस हफ्ते थोड़ा सा आप कंफ्यूजन की स्थिति में आएंगे, स्पेशली आप। ये कंफ्यूजन ऐसी हो सकती है कि इधर जाऊं कि इधर जाऊं। जैसे कोई इंसान होता है मझधार में आके अटका होता है, उसे बहुत डर लगता है कि पता नहीं कब कब मेरी नाव डूब जाएगी, कब मेरी कश्ती डूब जाएगी, मैं पार हो पाऊँगा कि नहीं। अटक गए हैं एक जगह पे। थोड़ा सा बर्डन फील करेंगे, थोड़ा सा, क्योंकि शायद बहुत समय से आपने एक पेशेंस धारण करके बैठा हुआ है। एक पेशेंस धारण करके, एक सब्र, एक धैर्य धारण करके आप बैठे हुए हैं इनके इंतज़ार में, और इनकी तरफ से बस थोड़ा सा और, बस वेट करो थोड़ा सा, सब अच्छा होगा, सब अच्छा होगा, सब अच्छा होगा। जैसे बहुत समय से हम किसी का इंतज़ार कर रहे हों और वो हमसे ये कहे कि बस दो मिनट, दो मिनट कहते कहते दो घंटे हो जाएं, दो घंटे भी सही बीस घंटे हो जाएं, फिर भी वो ये ना कहे कि आ, मैं आज नहीं आ पाऊँगा, वो यही कहे कि बस दो मिनट, बस दो मिनट। बुरा लगता है ना, गुस्सा आता है ना, क्योंकि वो ये नहीं कह रहा है क्लियर कि मैं आज नहीं आ पाऊँगा, वो ये नहीं कह रहा है क्लियर कि आज नहीं हो पाएगा, वो बस ये बोल रहा है कि बस दो मिनट। तो फिर एक उम्मीद जगती है कि क्या पता कि दो मिनट बाद आ ही जाए, क्या पता कि दो मिनट बाद सब ठीक हो ही जाए। तो कुछ ऐसा ही हम आपका देख रहे हैं कि बस दो मिनट, बस थोड़ा सा, बस कुछ दिनों की बात है, बस पक्का, इस तरह का चल रहा है आपके साथ। तो शायद अगले सात दिनों में आप ना बहुत बर्डन फील करेंगे, या तो फैमिली में, आपके पर्सनल फैमिली में कोई बात हो जाएगी और आप परेशान रहोगे कि यार उसकी तरफ से ना हाँ होता है ना ना होता है, और अगर वो कुछ क्लियर करे तो मैं एक एक्शन लूँ, एक डिसीजन लूँ, पर उसकी तरफ से कोई क्लैरिटी नहीं मिल रही है, क्या करूँ? बस पेशेंस, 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 धैर्य, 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 यही चल रहा है इतने दिनों से।
कभी-कभी आप समझदारी दिखाएंगे, इस हफ्ते आप समझदारी दिखाते हुए नजर आएंगे। कभी-कभी आपको लगेगा कि यार बहुत हो गया है। और इनकी क्या एनर्जी होगी आपके लिए पता है? बताएं? आंखें बंद करिए, एक सॉन्ग के थ्रू बताते हैं आपको, ठीक है? हमें पता है आपको बहुत अच्छा लगेगा। आंखें बंद करिए और गहराई से फील करिए। ये सॉन्ग तो हम सुना रहे हैं आपको, पर मान लीजिए कि जो शब्द होंगे ना आपके पर्सन के दिल से निकले हुए होंगे। हम्म? जिंदगी से जंग जीत लेंगे हम, साथी कर तेरा साथ हो। जिंदगी से जंग जीत लेंगे हम, साथी कर तेरा साथ हो। हंसते हंसते हम सह लेंगे हर गम, हंसते हंसते हम सह लेंगे हर गम। हाथ में जो तेरा हाथ हो, जिंदगी से जंग जीत लेंगे हम, साथी कर तेरा साथ हो। फूल खिले और मुरझाए, सूरज निकले ढल जाए। हाँ, फूल खिले और मुरझाए, सूरज निकले ढल जाए। सुख दुख जीवन के दो रंग हैं, पल में आए पल में जाए। गम के काले बादल हो या आंसू की बरसात हो, जिंदगी से जंग जीत लेंगे हम, साथी कर तेरा साथ हो।
हँसते हँसते हम सह लेंगे हर गम, हाथ में जो तेरा हाथ हो, ज़िंदगी से जंग जीत लेंगे हम। साथी कर तेरा साथ हो। इनका कहना है कि अगर तुम साथ हो ना तो मैं ज़िंदगी की हर एक जंग जीत सकता हूँ। अगर तुम साथ हो तो मुझे कोई हरा नहीं सकता। अगर तुम साथ हो तो हमारी जीत पक्की है। अगर तुम साथ दो तो फिर हमें एक होने से कोई रोक नहीं सकता। तुम मेरी जीत हो, तुम मेरी सक्सेस हो, तुम मेरी पावर हो, तुम मेरा सब कुछ हो। तुम साथ हो ना तो फिर चाहे ज़िंदगी में कुछ भी हो वो चलेगा। गम के काले बादल हों या आँसू की बरसात हो, ज़िंदगी से जंग जीत लेंगे हम। साथी कर तेरा साथ हो, अगर तेरा साथ हो, हमारी हैप्पी फैमिली बनने से कोई नहीं रोक सकता। बस अगर तुम पेशेंस दिखाओ, बस अगर तुम अंडरस्टैंडिंग दिखाओ, मैं सब कुछ जल्दी से जल्दी ठीक करने की कोशिश करूँगा, कोशिश करूँगी। और देखना, मुझे पूरा यकीन है, मुझे पूरा यकीन है कि सब ठीक हो जाएगा। अभी पता है, अभी जो टाइम है ना, ये टाइम ऐसा है कि मुझे थोड़ा सा पीछे जाकर जो चीज़ें बिगड़ गई हैं उन्हें सही करना है। इस वक्त जज्बातों को कंट्रोल करना है, हाँ? इस वक्त सोच समझ कर एक्शन लेना है, सोच समझ कर डिसीजन लेना है। और तुम तो बहुत प्यारे हो, तुम तो बहुत प्यार डिज़र्व करते हो, और वो प्यार मैं तुम्हें दूंगा, मैं तुम्हें दूंगी। मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूँ। बस वादा करो कि तुम मेरा साथ नहीं छोड़ोगे, क्योंकि तुम जल्दी हार मान जाते हो। तुम्हें शायद जल्दी ऐसा लगता है कि यार कुछ नहीं होगा, यार कुछ नहीं होगा हमारा, हमारी फैमिली नहीं मानेगी, हमारे बीच रिश्ते अच्छे नहीं बनेंगे, या फिर हमारा कुछ इन फ्यूचर आगे नहीं हो पाएगा अच्छा सा। यकीन करो, ईश्वर पे विश्वास रखो और अपने प्यार पे विश्वास रखो। अगले सात दिनों में इनकी ऐसी ही एनर्जी होगी। अच्छा, आप ना इनसे इस कदर प्यार करते हैं, इतना ट्रू लव है आपका, इतना सच्चा प्यार है आपका कि हम क्या बताएं। आप बहुत समय से इनका इंतज़ार कर रहे हैं। लाइफ में बहुत सारे इश्यूज होने की वजह से अप डाउन्स चलते रहे। इधर ना बहुत सारे लोगों का न्यू कनेक्शन हमें नज़र आ रहा है, लाइक कुछ न्यू न्यू लोग भी हैं। हो सकता है कि आपकी लाइफ में आ, आप किसी अनचाहे रिश्ते में बंधे हों, जहाँ पर आप हर दिन एक, जैसे कि जीते जी आप एक मौत महसूस करते हैं, एक मृत्यु महसूस करते हैं, ठीक है, और आप बहुत परेशान हैं उस लाइफ से, उन रिश्तों से, उन लोगों से। आपका दिल घबराता है अंदर से, आपको लगता है कि जो भी हो जल्दी हो, कहीं ऐसा ना हो कि मैं दुनिया ही छोड़ दूं। आखिर कब तक इंतज़ार करना पड़ेगा? ज़िंदगी का कोई भरोसा नहीं है। और मेरा इंतज़ार तो मुझे ऐसा लगता है कि सदियों का इंतज़ार है ये, सदियों का इंतज़ार है ये। सदियों से हम इंतज़ार ही कर रहे हैं और कुछ अच्छा हो नहीं रहा है। अच्छा, आ, शायद कोई और भी इस हफ्ते आपकी ज़िंदगी में आने वाला है। आप उनको पहले से जानते हैं, आपके फ्रेंड हो सकते हैं वो, बचपन के, कॉलेज के, स्कूल के, कहीं के भी वो फ्रेंड हैं आपके। आप उन्हें पहले से जानते हैं, बट वो इस हफ्ते आपकी ज़िंदगी में थोड़ा सा अपना इन्वॉल्वमेंट दिखाएंगे। लाइक मैं तुम्हें लाइक करता हूँ, तुम मुझे बहुत अच्छे लगते हो, ये वो फलाना ढिमकाना ब्ला ब्ला, इस तरह की बातें वो आपसे करेंगे। आपको अच्छा नहीं लगेगा क्योंकि आपका दिल, आपका दिमाग, आपका शरीर, आपकी आत्मा आप किसी और को समर्पित कर चुके हैं और आप पूरी तरह से सिर्फ और सिर्फ उनके ही हैं। आपको पसंद नहीं है इस तरह की चीज़ें करना, पर कोई है जो शायद आपकी थोड़ी सी तन्हाई का फ़ायदा उठाने की कोशिश करेगा, क्योंकि देखो कहीं ना कहीं तन्हा तो हैं आप थोड़े से, और हर पल आप सोचते रहते हैं, मतलब जैसे कि किसी को ना एडिक्शन होता है ना किस चीज़ का, जैसे कि आदत है, मुझे इसकी आदत है, ये मुझे ना देखे ना, ये मुझे ना दिखे तो मैं बेचैन हो जाती हूँ, मैं बेचैन हो जाता हूँ। अब क्या करूँ, मुझे इसकी आदत है। आपको आदत हो गई है इनकी। अगर इनसे बात ना हो, इनका चेहरा ना दिखे आपको दिन में एक बार, जिस दिन तुझको ना देखूं पागल पागल फिरती हूँ, और कौन तुझे यूं प्यार करेगा जैसे मैं करती हूँ।
ये आपकी एनर्जी है इनके लिए। आप इस तरह की मोहब्बत, आप इस तरह का प्यार इनके लिए महसूस करते हैं। पता है ये बहुत पवित्र प्रेम है। अच्छा, हमें यहाँ पर कुछ लोगों के लिए लगता है कि शायद आप मैरिड हैं। हम्म, आप मैरिड हैं और ये अनमैरिड हैं, ठीक है। और कुछ लोगों के लिए लगता है कि शायद ये मैरिड हैं, आप सिंगल हैं। तो अभी ना, अभी जैसे कि इनकी लाइफ में कोई बहुत कंट्रोल लगाने की कोशिश कर रहा है, लाइक इन्हें कोई कंट्रोल करने की कोशिश कर रहा है। इन्हें पता है कि एक दिन मैं ये पिंजरा तोड़कर उड़ जाऊंगी, उड़ जाऊंगा। अभी इनको जो करना है वो कर लेने दो। इन्होंने ना अपना पूरा भविष्य जैसे कि आपके साथ मन ही मन में सेट कर लिया है कि जिसे जो करना है अभी कर लेने दो। एक समय वो होगा कि फिर मुझे कोई रोक नहीं पाएगा। एक समय वो होगा कि फिर मैं अपनी मर्जी से अपनी ज़िंदगी अपने तरीके से जीऊँगी, अपने तरीके से जीऊँगा। और ये सब ताकते रह जाएंगे, देखते रह जाएंगे। बस अभी कुछ चीज़ें मुझे ठीक करनी है, अपनी लाइफ को थोड़ा सा बैलेंस करना है, हर चीज़ को थोड़ा सा बैलेंस करना है, जिससे इन फ्यूचर हमें अपनी ज़िंदगी जीने में किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत ना आए, कोई प्रॉब्लम ना आए। इस वजह से ये आपसे कहना चाहेंगे कि प्लीज़ थोड़ा सा और, और इंतज़ार कर लो, थोड़ा सा और पेशेंस रखो, सब ठीक होगा, पक्का। तुम्हारी सारी शिकायतें दूर कर दूंगा, दूर कर दूंगी। अब तक जितना तुम्हें परेशान होना पड़ा है मेरी वजह से स्पेशली, देखना अब मैं तुम्हारे दुख की, तुम्हारे आंसुओं की, तुम्हारी उदासी की वजह नहीं बनूंगी, वजह नहीं बनूंगा। सिर्फ तुम्हारे खुशियों की वजह बनना है मुझे। तुम्हें इतना प्यार देना है, इतना प्यार देना है, इतनी खुशियां देनी है कि तुम पुरानी सारी बातें भूल जाओ। बस ज़िंदगी से जंग जीत लेंगे हम, साथी गर तेरा साथ हो। हम अच्छा यहाँ पर देख रहे हैं कि आप भी काफ़ी मैच्योरिटी दिखाते हैं और आगे भी आप दिखाएंगे, क्योंकि पता है ये बहुत समझदारी वाला रिश्ता है। इस रिश्ते में कोई भी बचकाना नहीं है, ना आप ना ये। ये pure heart connection, like heart chakra के लेवल वाला कनेक्शन है ये।
और चाहे कोई कितना भी कुछ भी कहे, लेकिन आपके अंदर ना एक कमाल की समझदारी है। आप ना बहुत समझदार हैं और दूसरों को भी आप समझा लेते हैं। हमें लगता है कि शायद कुछ आपका ये समझदारी वाला कोई प्रोफेशन हो सकता है आपका। बहुत अंडरस्टैंडिंग है आपके अंदर। जैसे आपके अंदर एक लीडरशिप क्वालिटी, आप एक लीडर हैं, आप लोगों को ना रास्ता दिखाते हैं, गाइड करते हैं आप लोगों को। आप अपनी ज़िंदगी में अगर कहीं फंस जाएं, कोई प्रॉब्लम हो जाए, तो आप उन्हीं को याद करते हैं जो उस लेवल के होते हैं, जो उस लायक होते हैं। और आप ज़्यादातर करके ढिंढोरा नहीं पीटते हैं, किसी से बताते नहीं हैं। आपको ना निर्भर होकर जीना पसंद नहीं है, किसी पर भी डिपेंड होकर जीना पसंद नहीं है। जैसे कि होता है ना कि हम अपनी ज़िंदगी में कभी फंस गए तो आप पहले पूरी कोशिश करते हैं कि आप वहाँ से निकल जाएं खुद ही, खुद के बलबूते पर। आप नहीं चाहते कि आज आप इनसे मैं मतलब हेल्प ले लें और कल ये उसका ढिंडोरा पीटे कि भाई जब ये फंसे थे तो हमने मदद करी थी, हमने मदद करी थी। तो आपको वो पसंद नहीं है। आपको लगता है कि हो सके तो मैं गैरों से मदद ले लूँ पर अपनों से ना लूँ, क्योंकि जो गैर होते हैं ना, जो दूसरे होते हैं, वो फिर भी एक बार कुछ नहीं कहेंगे, लेकिन जो अपने होते हैं ना, अगर आप उनसे थोड़ी सी मदद ले लो तो भाई वो चार जगह गाना गाते फिरते हैं। आप ना मतलब कि चुप रहते हैं, थोड़ा सा शांत हैं, बस आपका यही होता है कि मेरे सब्र का इम्तिहान मत लो। और यहाँ पर हम यही देख रहे हैं कि जैसे कि आप ना इस हफ्ते थोड़ा सा ऐसे फील करेंगे कि यार कब तक चलेगा ये सब कुछ, कब तक मुझे ऐसे लोगों के साथ रहना पड़ेगा जिनके साथ मैं रहना नहीं चाहता, मैं रहना नहीं चाहती। कब तक होगा सब कुछ ये, कब आप, आप मतलब सब कुछ स्टेबल करोगे, कब आप सब कुछ सही करोगे और कब आप एक्शन लोगे इनके लिए। आपको कभी-कभी लगता है और आप ना हर पल हर पल इनको ही सोचते रहते हैं, इनको ही सोचते रहते हैं। आपको लगता है वो मेरे बारे में क्या सोच रही होगी, मेरे बारे में क्या सोच रहा होगा। अगले अ, सात दिनों में जिनका न्यू कनेक्शन है, तो डियर अगले सात दिनों में अगर इन्होंने अब तक आपसे अपने दिल की बात नहीं कही है तो ये अगले सात दिनों में आपसे अपने दिल की बात भी कह सकते हैं। हाँ जी, अगर लाइक ये आपके कोई क्रश हैं और इन्होंने अब तक आपसे आपको प्रपोज नहीं किया है, आपसे अपने जज्बात शेयर नहीं करे हैं, तो अगले सात दिनों में आप लोग कहीं मिल सकते हैं, आप लोग की कोई मीटिंग हो सकती है और आप लोग कहीं घूमने जा सकते हैं और ये आपको अपने दिल का हाल बता सकते हैं, आपको सब कुछ शेयर कर सकते हैं।
कि पता है ऐसा है, ऐसा है, मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ, मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ, पर मुझे तुम्हें इतना ही कहना है कि मुझे हर कीमत पे तुम्हारा साथ चाहिए, तुम्हारा हाथ चाहिए, बहुत पॉजिटिव वे में, बिल्कुल भी ऐसा नहीं कि नेगेटिव वे में लाइक यूज़ करने के भाव से इस्तेमाल करना है, वासनाओं की पूर्ति करनी है, इस तरह से नहीं, बहुत स्पिरिचुअल वे में आपका साथ चाहते हैं ये, अगर ये न्यू कनेक्शन है कुछ लोगों के लिए तो ठीक है। और बताएं इधर ना कुछ समझदार ट्विन सोल, समझदार ट्विन सोल जर्नी वाले हैं, कुछ समझदार ट्विन फ्लेम्स हैं यहाँ पे, जिनके बीच चीज़ें बहुत अच्छी होंगी अगले सात दिनों में। तो आपसे हम यही कहेंगे कि देखो, जो न्यू पर्सन आपके लाइफ में आएगा उसे ज़्यादा भाव मत देना, उसे ज़्यादा अटेंशन मत देना, वरना वो आपके गले का फंदा बन सकता है, ठीक है। क्योंकि वो सिर्फ ना आपसे फिज़िकली अट्रैक्ट है और कुछ नहीं। ज़्यादा बातें मत करना, इग्नोर करना, और यही दिखा रहा है कि आप इंटरेस्टेड नहीं उससे बात करने में, ठीक है। बाकी आ, सब अच्छा होगा, आप इतना धैर्य रखते हैं, आगे भी रखिए, सब अच्छा हो जाएगा आप लोगों के दरमियान, ठीक है। I hope कि आप समझ गए होंगे। जय श्री कृष्णा। अपना ख्याल रखिए, अपने अपनों का ख्याल रखिए। कौन क्या कहता है इस बारे में ना सोचें, क्योंकि लोगों का काम कहना ही होता है और पूरी ज़िंदगी कहेंगे। आपको लोगों की नहीं, अपनी परवाह करनी है, अपने खुशियों की परवाह करनी है। अगर आप इस चैनल पर पहली बार हैं, आपका मन कहता हो, आपकी आत्मा कहती हो, तो आप इस चैनल को लाइक करके, शेयर करके, सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कर सकते हैं, ठीक है। जय श्री कृष्णा। आप सभी के हृदय में बैठे हुए परमात्मा को हमारा सादर प्रणाम। ओम मणि पद्मे हम, ओम साई राम।